सीएम योगी ने किया दो सौ सत्रह परियोजनाओं का लोकार्पण, निर्माणाधीन मेडिकल कॉलेज का किया औचक निरीक्षण। धड़ल्ले से चल रही अवैध पैथोलॉजी, डॉक्टरों की लापरवाही से हुई प्रसूता की मौत, आक्रोशित परिजनों ने किया हंगामा। आदिपुरुष मूवी देखने पहुंचे सांसद रवि किशन, सिनेमा घरों में जय श्री राम के लगाए नारे। अवैध कच्ची शराब भरते युवक का वीडियो वायरल, युवक के खिलाफ दर्ज हुआ मुकदमा। नगर निगम में चलाया अतिक्रमण हटाओ अभियान, अतिक्रमणकारियों पर की गई कार्रवाई। नमस्कार, आज की खबर में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। शुरुआत करते हैं उत्तर प्रदेश खबरों की। केंद्र सरकार के नौ साल पूरे होने पर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ महासंपर्क अभियान में पहुंचे और चार सौ चौदह करोड़ की दो सौ सत्रह परियोजनाओं का शिलान्यास और लोकार्पण किया। बता दें, सीएम योगी ने पहले पुलिस लाइन में नवनिर्माणाधीन मेडिकल कॉलेज का औचक निरीक्षण किया और निरीक्षण के दौरान कार्य प्रगति को धीमा पाया, लेकिन संतोष व्यक्त करते हुए उम्मीद जताई कि अगले साल से बच्चों की पढ़ाई सुचारू रूप से जारी हो सके। वहीं इसके बाद कार्यक्रम स्थल डाड परिषद उर्मौरा में सीएम योगी ने जनसभा को संबोधित किया। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भले ही यूपी में सड़कों का जाल बिछा रहे हों, लेकिन ओवरलोड वाहनों से आए दिन करोड़ों अरबों रुपए के बने रास्ते जर्जर हो रहे हैं। जी हां, हम बात कर रहे हैं बांदा जनपद की, जहां मोरंग खदानों से ओवरलोड ट्रक भर के भेजे जाते हैं, जिसमें कुछ भ्रष्ट अधिकारी और खनन माफिया शामिल है। वहीं परिवहन विभाग ने जांच के बाद पकड़ी गई गाड़ियों पर कार्रवाई करने को कहा है।
जैसे कि आपने देखा कि कनवारा ये क्षेत्र है और इसमें शिकायत प्राप्त हुई थी कि गाड़ियाँ निकल रही हैं, उसी पर हम लोग आए हैं और आठ गाड़ी जैसा कि यहाँ खड़ी है, सभी ओवरलोड गाड़ियाँ हैं और कुछ गाड़ियों में नंबर प्लेट भी नहीं है, आ, तो उनके विरुद्ध भी कार्रवाई हो रही है। और दूसरा ये कि हम लोग एक दूसरा ये भी काम हम हमारे द्वारा किया जा रहा है कि जो चालक मिल रहे हैं उनको ये समझाया जा रहा है कि ओवरलोड गाड़ी का संचालन कर, बंद कर दें, आप अंडरलोड गाड़ियाँ चल रही हैं उसी गाड़ी संचालित करें, क्योंकि अगर ड्राइवर सामूहिक रूप से मोटर मालिक से मना कर दें।
प्रभु श्री राम के ऊपर आधारित फिल्म आदिपुरुष सिनेमा घरों में रिलीज हो गई है, जिसको लेकर कई हिंदूवादी संगठन मूवी का समर्थन कर रहे हैं और हनुमान चालीसा का पाठ कर रहे हैं, तो कई संगठन हनुमान जी की आरती और भजन कीर्तन कर रहे हैं। इसी के बीच गोरखपुर के निजी सिनेमा घर में बिजनेस भाजपा के सांसद और अभिनेता रवि किशन आदिपुरुष मूवी देखने पहुंचे, जहां दर्शकों ने भी अभिनेता रवि किशन का जय श्री राम के नारों से स्वागत किया।
होने के नाते, प्रभु राम का भक्त होने के नाते कि मर्यादा पुरुषोत्तम, पुरुषों में उत्तम कैसे होते हैं, तो आप लोग जरूर जाइएगा। ये फिल्म मैं पहली बार आके ऐसे कह रहा हूं कि आप लोग आइए। मैं कभी ऐसा प्रचार जल्दी नहीं, अपनी फिल्म का भी जल्दी नहीं करता हूं, लेकिन मैं चाहूंगा आप लोग सब लोग, लेकिन बच्चों को लेके जाना जरूर। होने।
नगर निगम के अपर नगर आयुक्त प्रथम राजेश यादव प्रवर्तन दल प्रभारी के नेतृत्व में जनपद में अतिक्रमण हटाओ अभियान चलाया गया। ये अतिक्रमण हटाओ अभियान गुरुद्वारा रोड और चिलकाना रोड पर चला, जहां पर अतिक्रमणकारियों पर कार्रवाई करते हुए अतिक्रमण को हटाया गया। बता दें इस दौरान निगम के सभी अधिकारी और कर्मचारी उपस्थित रहे।
जैसा कि ज्ञात होगा कि लगातार शिकायतें भी आ रही थी कि गुरुद्वारा रोड पे जो है लोगों ने नाले पे अतिक्रमण किया है। नगर आयुक्त महोदय के द्वारा एक संपत्ति अधिकारी को सर्वे करने के लिए बताया गया था, जिसकी रिपोर्ट सबमिट होके सबको नोटिस चले गए थे कि कहाँ कहाँ किस किसने कितना अतिक्रमण किया है। साथ में Gurdwara road, railway station road, G P O road, इन सात जो है स्मार्ट सिटी रोड है और इसके रोड के बाद में इंटरलॉकिंग टाइल्स लगाई जा रही है और उसके बाद में नाले का निर्माण चल रहा है। कुछ लोग जो थे अतिक्रमण नाले तक किया हुआ था, तो आज जो है गुरुद्वारा रोड में हमने एक अतिक्रमण का।
हरदोई के बेहटा गोकुल थाना इलाके में एक युवक का कच्ची शराब भरते वीडियो वायरल हो गया। पुलिस के मुताबिक आरोपी युवक का पूरा वीडियो पूरा परिवार कच्ची शराब के अवैध धंधे में लिप्त है और उनके खिलाफ कई मुकदमे भी दर्ज है। बता दें पुलिस लगातार युवक की गिरफ्तारी में जुटी है।
ये ग्राम पीलापुर है, थाना बेहटा गोकुल क्षेत्र में। यहाँ पे एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें एक व्यक्ति जिसका नाम अमित है, दिखाई पड़ रहा है कि कुछ पाउच ये बोरे से निकाल रहा है। इसके संबंध में जांच की गई तो इसके पूर्व भी इसके ऊपर और इसकी माता के ऊपर, इसके चाचा के ऊपर कई अभियोग एक्साइज एक्ट के।
शिकोहाबाद के हाईवे रोड स्थित एक निजी अस्पताल में एक प्रसूता की मौत के बाद आक्रोशित परिजनों ने डॉक्टरों पर लापरवाही करने का आरोप लगाया और थाने में शिकायत दर्ज कर आरोपी डॉक्टरों के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग की है। बताया जा रहा है कि सभी डॉक्टर सहित स्टाफ मौके से फरार है। ग्रेटर नोएडा के कई इलाकों में जोरदार बारिश के चलते तापमान में गिरावट आई है और लोगों को भीषण गर्मी से राहत मिली है। बता दें तेज हवाओं के साथ जोरदार बारिश होने के बाद लोगों में खुशी का माहौल देखा जा रहा है। जहां एक तरफ सरकार अपराधों पर लगाम लगाने की कोशिश कर रही है, वहीं बांदा से एक दिल दहला देने वाला मामला सामने आया है, जहां पति ने पत्नी की चाकू से गोद कर हत्या कर दी। बता दें पति पत्नी को मायके लेने पहुंचा और पत्नी ने जाने से इनकार कर दिया, जिसके बाद आक्रोशित पति ने पत्नी को चाकू से गोद कर मौत के घाट उतार दिया। वहीं मामले की सूचना पाकर मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर जांच शुरू की।
शाहजहांपुर में एक भीषण सड़क हादसा हो गया, जिसमें एक ही परिवार के तीन लोगों की दर्दनाक मौत हो गई और नौ लोग गंभीर रूप से घायल बताए जा रहे हैं, जिनको मौके पर मौजूद लोगों ने आनन फानन में इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया। बता दें सारा मामला जलालाबाद के याकूबपुर चौराहे की है। फिरोजाबाद में वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक द्वारा अपराधियों के खिलाफ चलाए जा रहे अभियान के तहत पुलिस अधीक्षक के निर्देश में क्षेत्राधिकारी शिकोहाबाद को बड़ी सफलता हाथ लगी है। पुलिस ने मुस्तफाबाद रोड से जा रहे टप्पेबाजी करने वाले एक गिरोह का पर्दाफाश किया है और आरोपियों को गिरफ्तार करके उनके पास से एक अवैध तमंचा और कारतूस तीन सौ पंद्रह बोर बरामद किया।
कल पुलिस ने मुठभेड़ में एक अभियुक्त गिरफ्तार किया है, जो जिनका एक गैंग है तीन चार लोगों का, जो फोर व्हीलर में लोगों को बैठाते हैं, उनसे धोखाधड़ी करके टप्पेबाजी करके सामान का उनका लूट लेते हैं। इसका एक कल सूचना मिली पुलिस को कि ये रसवा रोड पर है। उसका पुलिस ने घेराबंदी की, जिसमें से।
उत्तर प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए आज की खबर।